हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और आज है 6 मार्च। जी हाँ, आज ही वो दिन है जब यूपी टेट का जो फैसला रिजर्व कर लिया गया है, जो ऑर्डर, वो सुनाया जाएगा। जी हाँ, तो आप सभी, I think आप सबको पता ही होगा कि ये कोई नई बात नहीं है, ये तो सुनाया ही जाएगा आज। नई बात यहाँ पर देखने वाली ये होगी कि आने वाले चंद घंटों में फैसला क्या आता है, क्या फैसला विद्यार्थियों के पक्ष में आता है या फिर ये केस पूरी तरह से जैसे था, जहाँ पर था वहीं पर रुक जाएगा। ऐसा बीच में सुनने में आया था कि जज साहब के पास 12 तारीख को टाइम 12 तारीख तक है नहीं, तो इसकी जो सुनवाई थी, मतलब अब सुनवाई तो पूरी हो चुकी है, जो फैसला सुनाया जाना है वो नहीं हो, तो इसका मतलब ये है कि लिखित परीक्षा का एग्ज़ाम होने के बाद ये सुनाया जाएगा। बीच में ऐसी हवाएं उड़ी थी, लेकिन ऐसा नहीं है। आज पूरी इस फैसले की फाइनल रिपोर्ट आप सबके सामने प्रस्तुत कर दी जाएगी। इस पर जो सुनवाई के बाद जो भी निष्कर्ष निकला है वो आज कोर्ट में बता दिया जाएगा लगभग 1 से 2 बजे के बीच में। तो 11 नंबर पर ये केस का वो है ऑर्डर रिजर्व सुनवा सुनाया जाना है 11 नंबर पर। आ, रिट नंबर मैंने देखी हुई है और व्हाट्सएप पर वायरल भी हो सकता है, आप लोगों ने भी देखा हो पूरा प्रारूप इसका। तो तैयार रहें एकदम, जैसे ही इसका कोई फैसला आता है then guys I will tell you. इसी तरह वीडियो के माध्यम से मैं बता दूंगा मतलब क्या है, कैसे क्या फैसला हुआ। एंड आशा करते हैं यार कि सबके नंबर बढ़ें, 2 4 6 10 नंबर में थोड़ा बहुत परिवर्तन हो कि जिससे कई लोगों का कल्याण हो। जो लोग आशा लगाए हुए बैठे हैं, जितने भी विद्यार्थी, मैं उनकी आशाओं के लिए प्रार्थना करूंगा पर्सनली कि ऐसा कुछ हो चमत्कार कि वो भी यूपी टीईटी पास कर जाएं, भले ही भले ही कुछ भी, लेकिन कम से कम यार अब इतने दिन तक इंतज़ार करने का मतलब ये है, इतने दिन तक लड़ने का मतलब ये है कि थोड़ी जीत तो मिले ही, एकदम से पूरी तरह निराशा ना मिले। तो दोस्तों इसी आशा के साथ मैं ये वीडियो को समाप्त करता हूँ और आता हूँ अगली अपडेट के साथ। जैसे ही अपडेट आएगी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। Thank you so much, like and subscribe, thank you so much.